Jawan. तो गाइस फाइनली मैंने Jawan मूवी देख ली है और लिटरली अगर एक वर्ड पे ये मूवी को डिफाइन किया जाए तो वो होगा अमेजिंग। स्टोरी लाइन मैं बिल्कुल भी रिवील नहीं करूंगा क्योंकि शायद स्पॉयलर्स बाहर आ जाए। मूवी के स्टार्ट में आपको जरा सी कंफ्यूजन होगी कि भाई इतना बड़ा जंप, अब जंप वर्ड में टाइम पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, बट कोई नहीं, मूवी आपकी ये कंफ्यूजन जरूर क्लियर कर देगी। मूवी में भाई एक्शन सीक्वेंस बहुत ही लाजवाब है। Jawan मूवी में आपको ट्विस्ट, ट्विस्ट और ट्विस्ट, और वो भी बहुत ही अच्छे वाले ट्विस्ट देखने को मिलेंगे। और मूवी के एंड में एक बहुत ही अच्छा मैसेज भी दिया गया है। हमें यहाँ पे फैमिली मैन के दो कैरेक्टर्स का रीयूनियन देखने को मिलता है, लेकिन ऑब्वियसली दोनों कैरेक्टर्स के नाम डिफरेंट है। रियली भाई Sharukh Khan जब भी स्क्रीन पे आ रहे थे तो जे आगे के दो तीन डायलॉग तो सुनाई भी नहीं दे रहे थे, और मैं अपने दोस्त से पूछ रहा हूँ कि क्या भाई ये डायलॉग क्या था, वो मेरे को बता रहा था कि ऐसा ऐसा डायलॉग था। बीजीएम बहुत ही अच्छा है, स्पेशली वो विसल वाला। और इतना ही नहीं, नयनतारा को जो बैकग्राउंड म्यूजिक दिया है जब वो हेलीकॉप्टर से उतरती है तो मुझे वो बैकग्राउंड म्यूजिक भी बहुत ही अच्छा लगा। इन सीन्स भी मूवी के बहुत ही अच्छे हैं। दीपिका पादुकोण और Sharukh Khan साथ में एक सॉन्ग में होते हैं तो उस सॉन्ग में आपको ओम शांति ओम की वाइब जरूर आएगी। वीएफएक्स की बात करें तो कहीं ना कहीं वीएफएक्स हल्का सा डगमगा जाता है, लेकिन बाकी कई जगह पे वीएफएक्स एकदम लेजिट है। ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ तो मुझे सुनील ग्रोवर के कैरेक्टर के साथ लगा, मतलब उनके कैरेक्टर के साथ जो होता है वो एज ऑडियंस हमें सिर्फ कुछ सेकंड्स पहले ही पता चलता है कि इस कैरेक्टर के साथ ऐसा ऐसा सीन है। मूवी में भाई कॉमिक टाइमिंग भी बहुत ही अच्छी है, स्पेशली Vijay Sethupathi जो उनकी जो कॉमिक टाइमिंग है वो आपको हंसा देगी। मैं इमोशंस को भर भर के डाला गया है और वो भी किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर का नहीं बल्कि कई सारे कैरेक्टर्स का। और फाइनली अगर बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंस की तो Nayantara एज नेगोशिएटर वो इस रोल में पूरी तरह से जच रहे हैं। दीपिका पादुकोण का रोल ज्यादा बड़ा नहीं है, आपको उनकी एक्टिंग इमोशनल सीन्स में बहुत ही पसंद आएगी। Vijay Sethupathi की बात करें तो भाई क्या प्यारे विलन लग रहे हैं वो, उनका टैबलेट्स वाला सीन बहुत ही अच्छा है और भाई उनकी कॉमिक टाइमिंग भी, और एज विलन अगर आप किसी को हंसाते हो तो ये बहुत ही अच्छी बात मानी जाती है, तो इसके लिए राइटर्स को भी क्रेडिट मिलना चाहिए। और बात करें हमारे किंग खान की तो लिटरली आप उनके एक्टिंग स्किल्स में कमियां ढूंढ ही नहीं पाओगे पूरी मूवी में। भाई बहुत ही परफेक्ट एक्टिंग किया है उन्होंने throughout the movie. Atlee sir के डायरेक्शन की बात करें तो नो डाउट उनका डायरेक्शन बहुत ही फैंटास्टिक है। उन्होंने इतना अच्छा डायरेक्शन किया है कि अगर मैं मूवी में गलतियां निकालना चाहूँ तो भी नहीं निकाल सकता, क्योंकि भाई वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा मिनिमल है। ओवरऑल अगर मैं ये मूवी की बात करूँ तो आपको ये मूवी डेफिनेटली देखनी चाहिए, क्योंकि भाई मूवी में फास्ट पेसिंग भी है और स्लो पेसिंग भी है, जो कि इस मूवी के लिए नेसेसरी भी था। ये मूवी को देखने के बाद मैं फाइनली कह सकता हूँ कि द किंग इज बैक। अगर आपने ये मूवी देखी है तो आपको ये मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना। ऐसे ही Movies and Series Reviews, recommendations और सुपर हीरो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।